सॉरी कि वीडियो थोड़ा लेट आ रहा है बट मैंने ऐसा कुछ नोटिस किया है जिसने मुझे बहुत ज्यादा खुश कर दिया। तो वेल हेलो, मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार बार होगी। Multiverse of madness का जो Trailer आया है उसने सच में मैडनेस की सारी हदें पार कर दी है। मतलब हर एक सीन को ऐसे दिखाया है कि सबका काट दिया। हाँ, मतलब marvel वालों का ये जन्म सिद्ध अधिकार है सबका काटना, लेकिन फिर भी इस Trailer ने marvel फैंस की दुनिया में बवंडर ला दिया है। बवंडर यानी कि हाइप बढ़ा दी है और बहुत सारे क्वेश्चंस भी लोगों के सामने लाके रख दिए। और सिर्फ Trailer ही नहीं, एक टीवी स्पॉट और एक ऑफिशियल पोस्टर भी रिलीज किया गया है। और क्या Trailer है बॉस। आई मीन जितनी क्यूरियस आई मीन जितनी क्यूरियोसिटी और हाइप नो वे होम में बढ़ी थी, उससे भी कई ज्यादा इस Trailer के आने के बाद बढ़ चुकी है, क्योंकि Doctor Strange ने जो Multiverse के दरवाजे ओपन किए थे उसमें से Spiderman के अलग अलग वेरिएंट्स और उनके विलन्स तो हमें एक साथ देखने को मिल ही गए, लेकिन इस वाले मूवी में X Men को MCU के साथ ऑफिशियली जोड़ा जाएगा। यस, पक्का। अरे Spiderman के साथ आगे चल के Deadpool को भी तो दिखाना है। हाँ, अगर आप इसके ऑफिशियल पोस्टर को ध्यान से देखो तो बहुत से लोगों ने कैप्टन कार्टर की शील्ड तो देख ही ली है, व्हाट इफ वाली कैप्टन कार्टर, पर इसमें Deadpool भी है दोस्तों। आई मीन मुझे ऐसा लगता है, अगर गौर से देखो तो ही, मे भी मैं गलत हूँ, पर पिक्चर मैच तो हो रही है। अब ये शायद पॉसिबल हो भी जाएगा। Deadpool एक कॉमिक एलिमेंट हो सकता है इस डार्कनेस से भरी मूवी में, जहां सब कुछ हॉरर, डार्क और इंटेंस दिखाया जा रहा है, वहां हल्के फुल्के कॉमिक एंटरटेनमेंट के लिए Deadpool को भी इंट्रोड्यूस कराया जा सकता है, क्योंकि marvel हमेशा से ही कॉमेडी को भी अपने हर फिल्म में जोड़ता आया है। इसमें Deadpool अगर आ जाए तो मजा ही आ जाए। बाकी इस Trailer में सबसे ज्यादा, सबसे हटके और सबसे बढ़िया अगर मुझे कुछ लगा तो वो है इसके विजुअल इफेक्ट्स, माइंड ब्लोइंग। और कुछ एक बातें हैं इस Trailer में जिससे हाइप और भी ज्यादा बढ़ जाती है। जैसे पहले ही शॉट में हमें Doctor Strange नजर आते हैं with blue patch on his cloak of levitation, तो प्रोबेबली ये अपने वाले डॉक्टर साहब तो नहीं है। या दूसरी बात ये भी हो सकती है कि वो अपने वाले ही डॉक्टर है, पर उन्होंने ये क्लोक ऑफ लेविटेशन थोड़ा अपग्रेड किया हो, क्योंकि एक सीन में उनका क्लोक फटा हुआ दिख रहा है, पर उससे ही नेक्स्ट वो ये कह रहे हैं कि वो ये सब सपने में देख रहे हैं और सपने से जागने के बाद एवरीथिंग गॉट रियल, मतलब केओस ही केओस। और केओस से याद आया, जैसे पहले Trailer में हमने वांडा को देखा था कि शायद वो Doctor Strange की मदद करती, पर इस Trailer में वांडा के इरादे थोड़े इविल नजर आ रहे हैं। और सेम सीन को हम दो वर्जन्स में भी देख सकते हैं, एक नेचुरल और एक इविल रेड। पर इसके साथ वांडा के भी दो वर्जन्स हमें दिखाए गए हैं, या आई थिंक तीन। पर एक शॉट में Doctor Strange हमें केओस मैजिक परफॉर्म करते हुए नजर आ रहे हैं डार्क होल्ड की किताब के साथ, पर ध्यान से देखो तो उनके बाजू में कोई खड़ा है, मोस्ट प्रोबेबली वांडा का अच्छा वाला वेरिएंट, जो स्ट्रेंज को केओस मैजिक की ट्रेनिंग दे रही है। या वो अगाथा हार्कनेस भी हो सकती है। You never know, क्योंकि ये मूवी नो वे होम और वांडा विजन दोनों से कनेक्ट करेगी, तो प्रोबेबली इस फिल्म के लास्ट में विजन की भी एंट्री हमें दिखाई जाए। और इससे भी ज्यादा कुछ आयरन रोबोट स्ट्रेंज को लेकर कहीं जा रहे हैं और वहां आवाज सुनाई देती है चार्ल्स जेवियर की, यानी X Men वाले प्रोफेसर एक्स की आवाज, फर्स्ट वाले, और उनका हल्का सा ग्लिम्स भी हमें देखने को मिल जाता है। यानी यहाँ से MCU धीरे धीरे X Men को भी अपने Multiverse का हिस्सा बनाने वाले हैं। और क्या पता आगे चलकर अगर वुल्वरीन या Deadpool भी हमें MCU में कैमियो करते दिख जाए तो हैरान मत हो जाना, क्योंकि टाइटल ही कुछ ऐसा है मेरे भाई, Multiverse of madness. एक और सीन में हमें वांडा के साथ कोई लड़ते हुए नजर आ रहा है, कैप्टन marvel जैसा, बट नहीं, मुझे नहीं लगता, मुझे तो वो सुपेरियर iron man लग रहा है, टॉम क्रूज वाला, क्योंकि उसके सूट से ब्लू एंड सिल्वर की झलक नजर आ रही है जो कॉमिक एक्यूरेट है, और ध्यान से देखे तो दाढ़ी भी नजर आ रही है। है क्या? हाँ है। देखो हाइप बढ़ी है तो होप्स भी बढ़ चुकी है, क्योंकि जहां Doctor Strange को कैदी बनाकर लाया गया है वो इल्यूमिनाटिस का हेडक्वार्टर है, जिसका हिस्सा खुद iron man है, या कहे सुपेरियर iron man. और मेरी ऐसी थियरीज है कि जो रोबोट्स Doctor Strange को पकड़कर ले जा रहे हैं वो iron man नहीं, सुपेरियर iron man के ही रोबोट्स है। और जो चेयर्स वहां खाली दिख रही है वो डेफिनेटली इन लोगों ने झोल झाल करके एडिट किया है और खाली कुर्सियां आपको दिखा रहे हैं। जैसे नो वे होम में झोल झाल करके दोनों Spiderman को हटा दिया था, वैसे ही वैसे नो वे होम की तरह इसके भी लीक्स आ ही जाएंगे पक्का। हाइप जो बढ़ानी है सब मार्केटिंग है। और लास्ट में Doctor Strange का एक अलग ही अवतार हमें देखने को मिलता है, ज़ॉम्बी वाला, जहां मुझे एकदम से what if वाले Doctor Strange की याद आ गई, जिसमें वो सारे मॉन्स्टर्स को एब्जॉर्ब कर लेते हैं। तो यहाँ पर भी ये हो सकता है कि जो डिफेंडर Doctor Strange है वो वैसा ही कुछ करके ताकतवर बनने की चाहत में ज़ॉम्बीफाइड हो गए हो। तो ये सब देखने के बाद मुझे तो पर्सनली यही लगता है कि जो Trailer में दिखाया गया है उसका 50% माल तो शायद नकली है और जो मूवी में दिखाया जाएगा वो Trailer से काफी ज्यादा अलग हो सकता है। तो एनीवेज जो भी होगा वो सिक्स्थ मई को देख ही लेंगे। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय। लंबा हो गया वीडियो नहीं?